नो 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 तो हाँ यार कैसे हैं आप लोग उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और हाँ भाई आज हम फिर से हाजिर है फैक जोन टीबी के एक और अमेजिंग विडियो के साथ जिसमें आज हम सादियो के कुछ ऐसे ऐसे फणी मोमेंट लेकर हाजिर है जिने देख आप हंसंस के लोट पोट हो जाएंगे और हाँ भाई इसकी तो फुल गारंटी है कि ये विडियो आज आपको खूब हासाने वाली है इसलिए यार आप इस विडियो को आखरी तक जरूर देखना पक्का आपको काभी मजा ही आ जाएगा तो यार चलो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के अब भाई मिले इस मोहतरमा से जो साधी में पहुंची जब खाना खाने तो भाई या मोहतरमा ने चिकन के साथ सथ हाड़ियों को भी नहीं छोड़ा मतलब भाई लग तो यही रहा है कि मैडम ने साधी में जितना सगुन दिया था अब वो सारा पैसा वसूल करके ही मानेंगी अब भाई इसके बाद एक नजर इस डोंकर मलकों देखो जो बीबी के साथ पहुंच गया इस साधी में जहां सभी लोग मस्ती में डांस कर रहे थे पर भाई यह बंदा आपने बीबी को छोड़ कर बगल में खड़ी इस लड़की के साथ डांस करना शुरू कर दिया क्यों भाई मिल गया परसाथ नहीं यार मतलब बगल में बीबी खड़ी है फिर भी हिम्मत देख रहो बंदे की हाला कि भाई खेर है कि इसने सिर्फ डांस ही किया था वरना वाई तो आज इसका सारा मोटापाई जार देती अब भाई इसके बाद एक नजर इस दूला दुलन को भी देखो जो साधी के मंदप में जैमाल के रस्म पूरी कर रहे थे कि भाई तभी अचानक से दूलन के भाई उने दूलन को उपर उठा लिया जिससे देखकर दूले के दोस्तों ने भी दूले को उपर उठा लिया Oh no मतलब यार देख रहो इनके टैलेंट भाई जब तुम लोग दूरा दुलन के सिर को इछट में चिपका दिये हो तो बला हुए दोनों साधी कैसे करेंगे भाई मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि ये रिष्टिदार साधी करवाने आये हैं कि साधी रोकने अब भाई इसके बाद एक नजर उन लड़कों को भी देखो जो साधी उमें पता नहीं किस दूर में रहते हैं कि इनको लगता है कि चाहे वो जैसा भी डांस करें लड़कियां उनको देखकर फिदाई हो जाएंगी मतलब यार देख रो इसका टैलेंट भाई इसको देखकर तो यही लग रहा है कि यह अखाडे से भाग कर सीधे बारात में आया है अब भाई इसके बाद मिली इस दूले जनाब से जिनको अपने साधी में बोला गया सिंदूर लगाने को तो भाई यह दोलन के जग खुद के सिर में सिंदूर लगा डाला और भाई कि जब यह ऐसा कर रहा था तो उस वक्त दोलन का रियक्शन देखने लायक था मतलब भाई दोलन भी सोच रही होगी कि यार यह घर वाले किस गोंचू से मेरी साधी करवा रहे हैं जिसको इतना भी नहीं पता कि सिंदूर किसको पहनाते हैं अब भाई इसके बाद आता है भुक्कर लोगों की बारी जो भाई यह साधियों में खास का सिर्फ इसलिए जाते हैं ताकि उनको फ्री में अच्छा खाना मिल जाए जहाँ इनको दूले दूलन से कोई खास लेना देना नहीं होता कि साधी किसकी है क्यूँ है बस इनको मतलब होता है सिर्फ खाने से जैसा कि यहाँ देख लो कि कैसे यह सभी लोग लगे हुए खाने के छीना जप्टी में बैया इनको देखकर खाना बनाने वाला भी यही सोच रहा होगा कि अब एक कम से कम कडाई से तो निकलने दो बैया इनका चले तो यह कडाई ही खा जाए अब बैया इसके बाद नमबर आता है पैसे लुटाने वालो जिसमें अक्सर दोले के खास रिस्तदार अपनी खुसियों को जाहिर करने के लिए बच्चों के बीचे पैसे उडाते हैं ताकि बच्चे उन्हें पकड सकें पर भईया एक बार जरा इस टेलेंटेड बंदे को भी देखो जो पैसे पकडने का एक नायाब जुगारी लगा डाला मान गए बईया इसको देखकर तो पैसे उडाने वाला भी घबरा गया होगा कि बईया ये तु आज मुझे कंगाल बना कर ही चोड़ेगा अब भाई इसके बाद नंबर आता है उन लड़कियों का जो साधियों में लोगों का ध्यान खीचने के ने टीजे पर लग जाती है अलगे डान्स करने और सोचते हैं कि देखती हैं कि लोग कैसे नहीं देखेंगे पर भाई या इन लड़कियों को लगता है कि सिर्फ इनको ही डांस आता है कैसे कैसे लोग रहते है यार यहाँ पर मतलब भया हमारे चच्चा भी किसी से कम है क्या लोग का ध्यान अपनी और कीचने में खैर वो तो अलग बात है कि इनके इस कुट्टे को डांस की अलगी खुजली लग गई अब भाई इसके बाद आते हैं बैंड बाजा पर नाचिन वाले डांसरों के बारी जो सादी के दिन इतना हाई एकसाइटमेंट में होते हैं कि भाई या पूजो ही मतलब भया पूरी धरती छोड़कर इसको गोड़े की पूंड यह मिली थी डांस कर लेंगे खैर भया ये डांस तक तो ठीक था पर भाई ये मोहतरमा डांस के साथ साथ जंप भी लगा रही ह अब भाई इसके बाद मिली एक और दूले से जो साधी के मंड़क में बैटा हुआ था और पंडी जी से दोलन को बचन दिलवा रहे थे जब रूठेगी तो मैं मनाऊंगा अच्छा मतलब भाई ये दोला तो पंडी जी पर ही खेल गया कि अगर रूठेगी तो आप मनाएंगी अभी भाई दोला तुम हो पंडी जी थोड़े ही अब क्या तुम्हारी वाइप को पंडी जी बनाएंगे अब भाई इसके बाद आते हैं इस तरह के बंदे जो दोस्त के साधी में डांस की फुल जिम्मेदारी खुद के सिर पर ले ले लेते हैं और लग जाते हैं कुछ इस तरह के डांस करने अब भाई इसके बाद आते हैं कुछ इस तरह के दोले जिने पूरी लाइफ में तो किसी लड़की ने भाव नहीं दिया और फिर साधी में अचानक इनको सुन्दर बीबी मिल जाती है जिसके बाद तो भाईया उनकी हरकत देखने लाइक होती है जैसा कि अब इने ही देख लो मतलब भाईया इसके नजर इस पर से हाटी नहीं रही है अरे भाई थोड़ा सब्रतों कर ले तेरी भीबी है घर पहुँच कर अच्छे से देख लेना अब भाई इसके बाद एक नजर इस ताउ को भी देखो जो साधी में डीजे पर जूम जूम के नाच रहते हैं कि भाईया तबी अचानच से इनकी वाईप डंडा लेकर आई जिसके बाद तो भाईया ताउ अपनी धोते उठा कर भागने लगे बागो ताउ बागो ओवरन आंटी पकड़ लेंगी तो आज सारा डांस निकाल कर ही मानेंगी बाई सब कमाल है भाईया इसे ही कहते हैं बीबी का खौक जो बुडापे में भी साथ नहीं छोड़ती तो हाँ यार कैसे लगी ये वीडियो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और हाँ यदि इस वीडियो का एक और पार्ट चाहिए हो तो कमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिखकर जरू बताएं और साथी इस वीडियो को लाइक भी कर दे और हाँ ऐसे और मज जिदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके मेल आइकन को और पसलिट कर ले थांक्स पॉर वाचिंग